नमस्ते, आज के वीडियो में हम डीप back neck blouse की डिज़ाइन देखेंगे। ब्लाउज़ की फुल लेंथ यहाँ पर तेरह इंच है, उसमें एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। चेस्ट के लिए यहाँ पे नौ इंच प्लस डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। आर्म होल छः इंच का है और शोल्डर सवा पाँच इंच है। नेक विड्थ के लिए यहाँ पर दो इंच पर मार्क करें। बैक नेक की लेंथ मैंने यहाँ पे दस इंच ली है। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा लेंथ रख सकते हैं। यहाँ पर नेक विड्थ साढ़े तीन इंच लिया है। अब चौक से लाइन ड्रॉ करें और एक चौकोन बॉक्स बनाएँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ वीडियो में दिखाया है वैसे ही नेक की डिज़ाइन ड्रॉ करें। अब नेक डिज़ाइन ड्रॉ करने के बाद हम अस्तर के डिज़ाइन को कट करेंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर के फैब्रिक को इस तरह पिन लगाकर सेट करें। यहाँ अब नेक को एक दाब की सिलाई लगाएंगे। तो देखिए, इस तरह से सिलाई देने के बाद हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। तो अब नेक को हम इस तरह से छोटे-छोटे कट लगाएंगे, इससे नेक को फोल्ड करने में आसानी होगी। अगर आप इस पर प्रेस लगाएंगे तो फैब्रिक आसानी से बैठ जाएगा हमारा और अस्तर का फैब्रिक बाहर की तरफ नहीं दिखेगा। मैंने इसे अच्छे से प्रेस कर दिया है। अब यहाँ ऊपर से पूरी नेक को हमें फिनिशिंग से सिलाई लगानी है। पूरी नेक में सिलाई लगाकर नेक को पूरा कर लेना है। गले को सिलाई लगाने के बाद अब ब्लाउज़ के चारों तरफ से सिलाई लगाएं।
डार्ट लगाने के लिए यहाँ से चार इंच और ऊपर से चार इंच इस तरह से दोनों डार्ट को सिलाई लगानी है। अब ब्लाउज़ को फोल्ड करें। यहाँ से आधा इंच ऊपर डार्ट तक हमें क्रॉस फैब्रिक को कट कर देना है। सवा इंच चौड़ाई में अस्तर का फैब्रिक को लेना है। एक दाब मार्जिन में सिलाई लगाए। अब ऊपर की तरफ से सीधी सिलाई लगाकर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है।
तो अब यहाँ हमें लेस लगाने के लिए वीडियो में दिखाया है वैसे ही गले को मार्क करें। अब फैब्रिक को फोल्ड करके फैब्रिक को मार्क करें। कमर पट्टी पर एक दाब का फैब्रिक छोड़ के लेस को सिलाई लगाइए। गले को लेस लगाते समय ऊपर से साढ़े तीन इंच में हमें वीडियो में दिखाया है उसी तरह से डोरी को फिक्स करना है। अच्छे से नेक को पान गले का शेप देने वाली डिज़ाइन लेस सिलते हुए नेक को कंप्लीट करना है।
अब आर्म होल साइड में हमें वीडियो में दिखाया है, उसी तरह से लेस कर्व डिज़ाइन में सिलकर हमारी back neck design कंप्लीट करनी है। तो इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट होता है। आपको ये आज की वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करें। ऐसे ही न्यू डिज़ाइन के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।